हेलो गाइस, तो जितने भी स्टूडेंट नर्सिंग, पैरामेडिकल और फार्मेसी, मान लीजिए नर्सिंग में बीएससी नर्सिंग करना चाहते हैं, जीएनएम करना चाहते हैं और फार्मेसी में डिप्लोमा और डिग्री कोर्स, और पैरामेडिकल में तो काफ़ी कोर्स हैं जैसे bpt, बीएमएलटी, बीआरआईटी, बी ऑप्टोमेट्री और काफ़ी डिप्लोमा कोर्स हैं। तो जितने भी स्टूडेंट 2021 में ना सोच रहे हैं करने के लिए, तो आप लोग प्रिपरेशन तो कर ही रहे हैं और नहीं कर रहे हैं तो अभी आप लोग शुरू कर दीजिए, क्योंकि आप लोग के पास लगभग समथिंग में फोर मंथ मान के चलिए, फोर से फाइव मंथ आपके पास बचे हैं। तो इतना तो कुछ नहीं है, अगर आपको अच्छे कोर्स करने हैं तो इतना तो पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी कंपटीशन अब है। आप सत्तर प्लस क्वेश्चन आपको सही करने हैं, तो आप लोग पढ़ाई शुरू कर दीजिए। और मेरे चैनल पे लगभग 600 प्लस समथिंग में 700 वीडियो है, तो सभी आप लोग रिवाइज करिए। और जितने भी वीडियो अभी मैं डाल रहा हूँ, करवा रहा हूँ, आप लोग का प्रिपरेशन तो वो भी देखिए, और प्रीवियस ईयर वीडियो तो आप लोग को हंड्रेड परसेंट पूरा रिवाइज करना है। डेली आप लोग अच्छे से वीडियो सब रिवाइज करते रहिए, हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन मैं करवा के ही रहूँगा। बट आप लोग जो जितना भी बताया जाए सब आपको करना है, या हिंदी में वीडियो पढ़े या इंग्लिश में। इंग्लिश में देखिए तो एक बार देखिए, नहीं समझ में आ रहा दो बार देखिए, तीन बार देखिए तो समझ में आ ही जाएगा। हिंदी में मैं डिस्कस उसको करता हूँ, ऐसा नहीं है कि उसको इंग्लिश में ही डिस्कस करता हूँ, उसको पूरा इंग्लिश इंग्लिश वाले जो क्वेश्चन रहते हैं वो सब पूरा क्या हिंदी में डिस्कस मैं कंप्लीट करता हूँ, तो वो भी आप लोग देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट आप ही का फ़ायदा है। तो चलिए इसके नेक्स्ट, इसके जो प्रीवियस वीडियो ये हिंदी वाली है, ये एनसीईआरटी अलेवन का सेकंड चैप्टर है, तो इसके पहले वीडियो में 25 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके थे, तो 26 नंबर क्वेश्चन से शुरू करते हैं। जीनोफोर जीवाणु जीनोम या न्यूक्लियाइड बना होता है, तो जीनोफोर जीवाणु जो होता है जीनोम या न्यूक्लियाइड बना होता है किसका? हिस्टोन तथा नॉन हिस्टोन प्रोटीन द्वारा, या DNA या आरएनए तथा हिस्टोन द्वारा, या एकल दो धागे DNA द्वारा, एकल एक धागे DNA द्वारा। तो 26 का ऑप्शन नंबर कौन सा? फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा, हिस्टोन तथा नॉन हिस्टोन द्वारा ये जीनोफोर्स जीवाणु जीनोम बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अगर सभी तालाबों गंदे गड्ढों का नष्ट कर दिया जाए तो कौन सा जीव नष्ट हो जाएगा? तो ये तो एकदम इम्पोर्टेंट है, टिपेनोसोमा, लेशमानिया, एस्कैरिस, प्लाज्मोडियम। तो 27 का ऑप्शन नंबर डी प्लाज्मोडियम एकदम खत्म हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, मानव में प्लाज्मोडियम की साइजोंट अवस्था किस कोशिका में पाई जाती है? तो साइजोंट अवस्था किस में पाई जाती है? तो 28 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, लाल रक्त कण तथा यकृत कोशिका, जो लीवर की सेल्स होती हैं और जो आरबीसी कण होते हैं उसी में साइजोंट अवस्था स्टेज आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Question question number reverse transcriptase क्या है? तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, रिवर्स पहले ट्रांसक्रिप्टेज का क्या होता है? अगर आप DNA से DNA, ये देख लीजिए, DNA से एमआरएनए का बनना क्या होता है? ट्रांसक्रिप्टेज होता है। एमआरएनए जब बनता है और एमआरएनए से जब DNA बनता है तो यही तो होता है। तो 29 का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? आरएनए आश्रित DNA polymerase, option number D देख लीजिए, यही करेक्ट हो जाएगा। आरएनए से जब, आरएनए से जब क्या बनता है? DNA जब बनता है तब यही हो जाता है reverse transcriptase. Next question number, tobacco mosaic virus TMV का जीन क्या है? टीएमबी का जीन क्या होता है? तो टीएमबी जो होता है वो क्या होता है? थर्टी का ऑप्शन नंबर बी, ये होता है सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होता है टीएमबी। तो ऑप्शन नंबर बी थर्टी का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अंगक या आर्गे आर्गेनवाइड जो जो जेनेटिक इंजीनियरिंग में उपयोग होता है वो क्या होते हैं? प्लाज्मिड या माइटोकॉन्ड्रियन या गाल्जी उपकरण या लोमासोम। तो थर्टी वन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा। प्लाज्मिड किसमें यूज किया जाता है? जेनेटिक इंजीनियरिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन, तापमान सहन की क्षमता तापीय नीले हरे शैवाल में किसके कारण होती है? तो तापमान सहन की क्षमता नीले हरे शैवाल में कोशिका भित्ति की संरचना की वजह से या कोशिका की संरचना वजह से कि माइटोकॉन्ड्रिया या उनके प्रोटीन में होमोपोलर बंधों बंधनों के कारण। तो थर्टी टू का ऑप्शन नंबर डी एकदम राइट है। उनके प्रोटीन जो नीले हरे शैवाल होते हैं प्रोटीन की वजह से होमोपोल बंधनों की उसमें प्रोटीन में जो होमोपोलर बॉन्ड पाए जाते हैं इसकी वजह से वो तो अधिक टेम्परेचर पे भी रह लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अहस असहजी, ये देख लीजिए क्या लिखा है, असहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीव कौन से होते हैं? तो असहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीव थर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर फर्स्ट देख लीजिए, एजिटोबैक्टर फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, रिकेट्सी एक समूह बनाता है जो किसके अंतर्गत आता है? तो रिकेट्सी क्या बनाता है? थर्टी फोर का ऑप्शन नंबर कौन सा? फर्स्ट ऑप्शन जीवाणु दे रहा है और बी ऑप्शन ये दे रहा है विषाणु, वायरस, बैक्टीरिया, जीवाणु तथा विषाणु के बीच का स्वतंत्र समूह ही होता है, रिकेट्सी होता है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले मृदा के जीव किसमें आते हैं? तो जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं वो किसमें आते हैं? मांस में, जीवाणु में, हरे शैवाल या मृदीय कवक में। तो थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, वो जीवाणु बैक्टीरिया ही होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, प्रोटिस्टन जीनोम में होता है। तो प्रोटिस्टन जीनोम में क्या होता है? तो थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर फर्स्ट देख लीजिए, झिल्ली युक्त न्यूक्लियोप्रोटीन जो जीवद्रव्य में बिखरा रहता है उसी को तो प्रोटिस्टन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही इस क्वेश्चन का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, ये क्वेश्चन नंबर कौन सा है? थर्टी सिक्स। तो अब हम लोग थर्टी सेवन नंबर से क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये देख लीजिए, एंट एमीबा कोलाई से होता है। तो एंट एमीबा एक बैक्टीरिया होती है, ये क्या कौन सी बीमारी काज करती है? फर्स्ट ऑप्शन पायरिया दे रहा है, बी ऑप्शन डायरिया और अतिसार, इनमें से कोई नहीं। तो थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर डी, इसमें से कोई नहीं, एंटमीबा कोलाई इसमें से कोई बीमारी आपको काज नहीं करता। तो ऑप्शन नंबर डी इस ऑप्शन का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, प्रोटिस्ट अपना भोजन किस रूप में ग्रहण करते हैं? तो जो प्रोटिस्टा होता है यूनिसेलुलर होता है, ये प्रकाश संश्लेषी सहजीवी या प्रकाश संश्लेषी रसायन या प्राणी संभोजी। तो थर्टी एट का ऑप्शन नंबर फर्स्ट आप लोग देख लीजिए सही हो जाएगा। ये प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस भी करता है और सहजीवी पैरासाइट और प्राणी समभोजी है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन, स्टिलेगो द्वारा जो पौधे में बीमारी होती है उसे स्मट कहते हैं। तो स्टिलेगो ये बीमारी काज करता है, स्मट ये किस में होती है? अनाजों पर परजीवी होते हैं। तो थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन, इसके इसके माइसेलियम काले होते हैं या बीजाणुओं का सूटी पिंड बनाते हैं या संक्रमित भाग पूर्णतः काला हो जा काला हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी स्टिलेगो द्वारा जो पौधों में बीमारी होती है उसे स्मट कहते हैं, क्योंकि संक्रमित भाग पूर्णतः काला हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ये देख लीजिए, Claviceps Claviceps purpurea Claviceps purpurea कौन सी बीमारी करने वाला जीव है? तो क्लेविसेप्स परप्यूरिया आपको याद भी होना चाहिए। क्लेविसेप्स परप्यूरिया बर्ली जो का स्मट, गेहूं का स्मट, राई का इरगेट और मटर पाउडरी मिल्ड्यू। तो 14 का ऑप्शन नंबर सी आप लोग देख लीजिए। सी ऑप्शन क्या है? राई का इरगेट काज करता है क्लेविसेप्स परप्यूरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपघटन वह जीव है। तो अपघटन कौन सा जीव है? अपघटन मीन्स क्या होता है? विखंडन। तो अपघटन क्या होता है? 41 का ऑप्शन नंबर डी देख लीजिए। यह रिले प्रकार से रिले प्रकार से कार्य करते हैं और कार्बनिक पदार्थों और कार्बनिक पदार्थों को चरणबद्ध तरीके से सरलीकृत करते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अपघटन जीव क्या होते हैं? तो ये देख लीजिए, यह रिले प्रकार से कार्य करते हैं और कार्बनिक पदार्थों को चरणबद्ध तरीके से सरलीकृत करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42 देख लीजिए, माइकोराइजा प्रदर्शित क्या करता है? तो माइकोराइजा एंटागोनिज्म प्रदर्शित करता है, एंटाइमिज्म या सहजीविता या परजीविता। तो 42 का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? 42 का ऑप्शन नंबर सी देख लीजिए, सहजीविता प्रदर्शित करते हैं माइकोराइजा। तो option number C symbiotic association show करते हैं। सहजीविता मीन्स दोनों साथ साथ रहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43, प्रतिजैविक शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो प्रतिजैविक शब्द का प्रयोग सबसे पहले फ्लेमिंग ने या पाश्चर ने या वाक्समैन ने या लिस्टर ने। तो 43 का ऑप्शन नंबर सी देख लीजिए, वाक्समैन ने प्रतिजैविक शब्द का प्रयोग किया था। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर प्लाज्मिड है, तो प्लाज्मिड क्या होता है? श्वसन में सहायता करता है या केंद्रक में पाए जाने वाला जीन है या जीवाणु की कोशिका भित्ति का एक घटक है या सो सूक्ष्म जीवों में आनुवंशिक पदार्थ जो मुख्य DNA के अतिरिक्त होता है, एकदम सही कह रहा है। तो 44 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45 चलिए देखते हैं। तो 45 क्वेश्चन भी देखते हैं। स्टूडेंट आप लोग वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखें और जितनी भी वीडियो, कुछ स्टूडेंट तो जो वीडियो मैं NEET के रिलेटेड भी वीडियो करा रहा हूँ, NEET हो गया, A I P M T all India pre medical test के नाम से पहले ये NEET अब होने लगा, पहले all India pre medical test होता था और सी पी एम टी किस में होती थी, सी पी एम टी तो यूपी में होती थी, तो ये एम बी बी एस के लिए होती थी, B D S, M B B S, B M S के लिए, तो अब NEET होता है। तो उससे रिलेटेड मैं क्वेश्चन अभी बायोलॉजी के ओनली करा रहा हूँ, तो वो वीडियो तो आप लोग देख ही नहीं रहे हैं, क्योंकि आप लोग को लगता होगा कि ऐसे क्वेश्चन आते नहीं हैं नर्सिंग, पैरामेडिकल और फार्मेसी में, तो आप एकदम गलत सोच रहे हैं। ये वही क्वेश्चन एग्जैक्ट रख दिए जाते हैं नर्सिंग पैरामेडिकल जब एंट्रेंस एग्जाम होता है ना, तो एग्जैक्ट क्वेश्चन वही मिलते हैं। तो मैं अभी इंग्लिश में करा रहा हूँ, तो आप लोग वीडियो को ज़रूर देखें। और आप लोग को लगता है कि इंग्लिश समझ में नहीं आती, आप लोग दो तीन बार वीडियो देख के देखिए, अगर दो बार तीन बार आप लोग देखिए नहीं समझ में आता तो फिर कमेंट करिए, हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी के साथ समझ में आएगा। और अगर आप क्वालिफाई करेंगे ना बीएससी नर्सिंग मान लीजिए 2021 में आपको करना है, तो हंड्रेड परसेंट आपको इंग्लिश आनी ही चाहिए, क्योंकि वहाँ पे आप जाने के बाद वहाँ आप इंग्लिश देखेंगे नहीं कहीं भी। तो इंग्लिश आप लोग फॉलो करिए और इंग्लिश को ज़रूर देखिए, इंग्लिश से भागिए नहीं। अभी आपके पास थोड़ा सा समय है तो अभी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं इंग्लिश में। और अगर ऐसे ऐसे आप हिंदी देखते जाएंगे तो लास्ट में आप कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि समय कम हो जाएगा, तो आप हिंदी ही ढूंढेंगे चैनल पे। तो हिंदी वाले तो ऐसे ही कराते हैं, तो आप लोग एक्सप्लेन वाला देखिए, एक्सप्लेन वाला देखते हैं तो पूरा कंप्लीट क्वेश्चन की थ्योरी मैं एकदम क्लियर करा देता हूँ, कॉन्सेप्ट, ट्रिक, थ्योरी सब। तो आप देखा करिए। और वीडियो मैं हिंदी इंग्लिश में दोनों कराऊंगा, बट आप लोग दोनों देखिए। चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं, आप लोग देखेंगे ये मेरा आ, मतलब क्या है, विश्वास है। तो चलिए, इनमें से किस जीव में पौधों तथा जंतु दोनों के गुण होते हैं? तो प्लांट कैरेक्टर और जो और एनिमल कैरेक्टर किसमें दोनों पाया जाता है? बैक्टीरिया में, इग्लूना में, माइकोप्लाज्मा में, पैरामीशियम में। तो इग्लूना को तो कहते हैं ही कड़ी, दोनों के बीच की कड़ी किस को कौन होती है? तो 45 का ऑप्शन नंबर बी आप लोग इग्लूना करेक्ट करिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, प्रोटोजोआ में संकुचनशील रसधानी मदद करता है। तो प्रोटोजोआ में संकुचनशील रसधानी मदद करता है किसमें? गति करने में, भोजन के पाचन में, जल के परासरण में या प्रजनन में। तो 46 का ऑप्शन नंबर सी आप लोग देख लीजिएगा, यही करेक्ट हो जाएगा, जल के परासरण में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, दीर्घ तथा सूक्ष्म केंद्रक किसका मुख्य लक्षण होता है? तो दूर दीर्घ तथा सूक्ष्म केंद्रक पैरामीशियम वोर्टिसिला में, अप्लेनिया निक्टोथायरस में, या हाइड्रा तथा बैलेंटिडियम में, या वर्सिसिला तथा वर्टिसिला तथा निक्टोथायरस में। तो 47 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, पैरामीशियम में दो न्यूक्लियस होते हैं, एक माइक्रो एक माइक्रो, एक छोटा वाला एक बड़ा वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमीबा में उत्सर्जन किसके द्वारा होता है? तो अमीबा में कह रहा उत्सर्जन एक्सक्रीशन किसके द्वारा होता है? लोबोपोडिया के द्वारा, यूराइड के द्वारा, प्लाज्मा झिल्ली या संकुचनशील रसधानी। उत्सर्जन का मतलब जो बेस्ट बेकार पदार्थ होते हैं उसको बाहर निकालना। तो अमीबा किसके थ्रू निकालता है? तो आप लोग 48 का ऑप्शन नंबर डी देख लीजिए, ये संकुचनशील रसधानी द्वारा बाहर निकालता है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, वह जीव जो एल्कोहल का किण्वन में उपयोग होते हैं। तो एल्कोहल के किण्वन फर्मेंटेशन में कौन उपयोग किए जाते हैं? स्यूडोमोनास, पेनिसिलियम, स्पाइरजिलस, एस्परजिलस या फिर सैक्रोमाइसिस। सैक्रोमाइसिस यही ऑप्शन सही होगा। 49 का ऑप्शन नंबर डी सैक्रोमाइसिस जो फर्मेंटेशन में यूज किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, इनमें से कौन सा ठीक से मिला हुआ नहीं है? तो हम लोग को मिला हुआ देखना, ऐसे क्वेश्चन जरूर आते हैं और आने के हंड्रेड परसेंट चांस भी हैं। ये मिलाने का है, ये देख लीजिए, मेलाडोगाइनी जे, जेबेनिका जड़ों में गांठ उत्पन्न करने वाली बीमारी इसी के द्वारा होती है, या फिर बाजरे का स्मट की बीमारी टोलिस्पोरियम पेनिसिलरी के द्वारा होता है, और जौ का आच्छादित स्मट स्टुलेगो न्यूडा के द्वारा होता है, या आलू आलू के देरवाला अंगमारी फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस के द्वारा होता है। तो इनमें से कह रहा है इनमें से कौन सा ठीक से मिलान नहीं किया गया है। तो ये क्वेश्चन आप लोग ज़रूर नोट डाउन भी कर सकते हैं, क्योंकि ये चार तीन तीन कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो फिफ्टी तीन क्वेश्चन कॉन्सेप्ट आप लोग को क्लियर होने वाले हैं। तो फिफ्टीन का सी जो है यही सिर्फ गलत है, तो ये देख लीजिए, सी ऑप्शन लगा दीजिए और तीनों एकदम सही। मेलेडोगाइना यही बीमारी होती है, काज करता है, और टो, टोलीस्पोरियम पेनिसिलरी के द्वारा बाजरे का स्मट की बीमारी होती है, और फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस जो होता है आलू के देर वाला अंगमारी काज करता है। तो इस क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन सही है? सी, जो कि सही मिलान नहीं किया गया है।
तो चलिए 15 25 क्वेश्चन इस वीडियो में भी डिस्कस कर चुके हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में 25 क्वेश्चन आप लोग को मिलेगा। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। तो जैसे जैसे चैनल तेज़ी से आप लोग ग्रो कराएंगे तो आप लोग को अच्छी अच्छी वीडियो भी मैं प्रोवाइड करूंगा और चैनल को आप लोग ग्रो कराइए, क्योंकि आप ही लोग के हेल्पफुल के लिए ये चैनल जो है ये क्या किया गया है, ये चैनल जो है क्रिएट किया गया है। तो आप लोग seat S E A T seat I N NEET in channel को आप लोग तेज़ी से ग्रो कराएं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में बेस्ट वीडियो के साथ आएंगे और बेस्ट क्वेश्चन आप लोग को कराएंगे भी। तो आप लोग भरोसा अपने आप पे रखिए और अच्छे से पढ़ाई रखिए, पढ़ाई करते चलिए। 2021 में 100% आपके सिलेक्शन हो जाएगा अगर आप लोग अभी से एकदम पढ़ाई शुरू कर देंगे। और कुछ बुक आप लोग ज़रूर परचेज कर लीजिए, बुक की एक वीडियो बनी हुई है, उसमें लिंक दिया गया है, वो बुक आप लोग परचेज कर लीजिए और अच्छे से पढ़ाई करिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे बेस्ट वीडियो के साथ आप ही लोग के लिए। तो thank you, धन्यवाद।